मंजिरी को मांसिक स्वास्थे समस्या हैं भारत में काफी सारे अन्य लोगों की तरह वो उन चीजों के बारे में भी चिंतित हो जाती है जिनके बारे में आम तोर पर चिंता नहीं होती उसे एकागरता बनाए रखने में दिक्कत होती है और आसानी से बहुत गुस्सा आजाता है उसे एक सामान्य जीवन जीने में समस्या महसूस होती है जिन लोगों को मांसिक स्वास्ते समस्या होती हैं वो अमूमन अपनी समस्याओं के बारे में किसी को नहीं बताते और यही कहाणी मनजरी की दी है वो अपनी समस्याओं को अपने तक ही सीमत रखती है क्योंकि उसे डर है कि बाकी लोग उसके बारे में ना कारमक धारनाएं बनाएंगे अपने अकेलेपन में वो आत्महत्या के बारे में सोचती है मंजरी की जिन्दगी में ये वो समय है जब एक आशा उसकी घर आती है और ये भेंट मंजरी की जीवन में एक बड़ा बदलाव लाती है आशा को काफी सारे सवाल पूछने के बाद सबसे पहले ये मालूम पड़ता है कि मंजरी को मांसिक स्वास्ते समस्याएं है यदि मंजरी को सही मदद मिले तो उसकी मांसिक स्वास्ते समस्याएं खत्म हो सकती है आशा उसे नकली डॉक्टर्स और जादू टोने का इस्तिमाल करने वालों से परामर्ष लेने से मना करती है बलकि उसे एक पेशेवर या व्यवसाइक मांसिक स्वास्ते कर्मी से मदद एवं परामर्ष लेने को कहती है इसलिए आशा एक डॉक्टर के साथ परामर्ष की व्यवस्ता करवाती है डॉक्टर मंजरी को परिक्षन के बाद डिप्रेशन में यानि की अफसाद ग्रस्त पाते हैं और उसे दवाईयां देते हैं डॉक्टर मंजरी को ये भी बताते हैं कि वो किस तरह से और क्या कर सकती हैं ताकि अपनी जिंदगी को बहतर बना सकें डॉक्टर ने उसे ये भी बताया कि उसे अपनी समस्याओं से दूर भागने की जगां उन्हें स्वीकार कर अपनाना चाहिए और इसलिए उसे अपने करीबी दोस्तों और परिवार वालों से इसके बारे में बात करनी चाहिए डॉक्टर के परामर्श और सलाह के बाद मंजिरी अब अपनी जिंदगी अच्छे से जी सकती है जिस तरह वो मानसिक स्वास्ते समस्याओं के शुरू होने से पहले जीती थी यदि आपको कोई भी मानसिक स्वास्ते संबंधी समस्याएं हैं कृपिया मदद लें, एक पेशेवर या व्यावसाइक मानसिक स्वास्ते कर्मी से परामर्श लें अपने दोस्तों और परिवार वालों से इस बारे में बात करें